फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम जानेंगे कि टेस्टोस्टेरोन को आप अपनी बॉडी में अगर बढ़ा लेते हैं तो इससे क्या-क्या फायदे आपको मिलते हैं। तो देखिए, टेस्टोस्टेरोन एक एनाबॉलिक हार्मोन है जो मेंस की बॉडी में सबसे इंपॉर्टेंट हार्मोन है, क्योंकि बोन्स ग्रोथ और मसल ग्रोथ में बॉडी के सभी पार्ट्स को सही से डेवलप करने के लिए टेस्टोस्टेरोन काफी जरूरी होता है। और जब टेस्टोस्टेरोन लेवल आपकी बॉडी में हाई होता है तब आपकी बियर्ड ग्रोथ, भारी आवाज, ग्लोइंग फेस और साथ में मसल्स विजिबल होने लगती हैं। और यही वजह है कि कोई भी पर्सन कितना भी टाइम जिम में बिता ले, लेकिन अगर उसकी बॉडी में टेस्टोस्टेरोन लेवल कम है तब उसकी मसल ग्रोथ कभी नहीं होगी। लेकिन इन फायदों से अलग भी और भी बहुत सारे चौंकाने वाले फायदे आपको मिलते हैं, जैसे आपके अंदर कॉन्फिडेंस बढ़ जाता है, आपकी पर्सनैलिटी में सुधार आता है। ऐसे ही काफी सारे बेनिफिट्स आपको बॉडी में टेस्टोस्टेरोन को बढ़ाने पर मिलते हैं। तो आगे हम एक एक करके जानेंगे कि टेस्टोस्टेरोन को आपको अपनी बॉडी में बढ़ाने के क्या क्या फायदे मिलते हैं। तो सबसे पहला, ये आपके हार्ट को स्ट्रॉन्ग और हेल्दी बनाता है, जिससे कि आपका हार्ट बॉडी के सभी हिस्सों में ब्लड को पहुंचाने का काम ज्यादा अच्छे से करने लगता है और उन सभी मसल्स पर ब्लड फ्लो ज्यादा तेजी से होता है जिन्हें आप वर्कआउट करके डैमेज करते हैं। और यही वजह है कि लो टेस्टोस्टेरोन की वजह से कार्डियोवास्कुलर में काफी बीमारियां होने का खतरा बढ़ जाता है। सन 2000 में हुई कुछ स्टडीज में ये देखा गया है कि अगर आप अपनी बॉडी में टेस्टोस्टेरोन को बढ़ा लेते हैं तब इससे आपकी पैदल चलने की संख्या 33 किलोमीटर तक बढ़ जाती है, यानी आप 33 किलोमीटर तक भी बिना थके पैदल चल सकते हैं। और ये भी देखा गया है कि जिन लोगों की बॉडी में टेस्टोस्टेरोन लेवल नॉर्मल था उनको हार्ट अटैक और स्ट्रोक जैसी बीमारी से भी छुटकारा मिला। नंबर दो, बड़े बड़े फुटबॉल प्लेयर्स या किसी भी फील्ड के माहिर प्लेयर्स की बॉडी में ये पाया गया कि टेस्टोस्टेरोन लेवल हाई होने की वजह से उनमें जीतने की संभावना काफी ज्यादा देखी गई, क्योंकि टेस्टोस्टेरोन एक पुरुष की शक्ति को और आत्मविश्वास को काफी ज्यादा बढ़ा देता है और इसके कम होने से आपका आत्मविश्वास यानी मोटिवेशन लेवल भी डाउन होता चला जाता है और आपकी बॉडी से एनर्जी भी कम होने लगती है। इनफैक्ट जो लोग बॉक्सिंग वगैरह करते हैं तब मैच शुरू होने से पहले ये देखा गया कि उनकी बॉडी में टेस्टोस्टेरोन लेवल हाई हो जाता है और उनकी जीतने की संभावना बढ़ जाती है। और साथ ही ये आपकी बॉडी में हीमोग्लोबिन में भी सुधार करता है। साथ ही किसी भी तरह के फील्ड में आपको काम डाउन रखने की कोशिश ये करता है, आपके एग्रेशन और फीलिंग को भी कंट्रोल करता है। और रिसर्च में ये भी देखा गया है कि जिन लोगों की बॉडी में टेस्टोस्टेरोन लेवल कम था वो किसी भी मैच को हारने के बाद दोबारा से कम्पीट करने के लिए जल्दी से तैयार नहीं होते, और जिनकी बॉडी में टेस्टोस्टेरोन लेवल हाई होता है वो किसी भी मैच को हारने के बाद भी दोबारा से जीतने की कोशिश करने लग जाते हैं। नंबर तीन, स्ट्रेस और डिप्रेशन से लड़ने में मदद करता है और डिप्रेशन और स्ट्रेस लेवल को कम करता है। रिसर्चर्स ने यह पाया कि जो लोग स्ट्रेस और डिप्रेशन में रहते हैं उनकी बॉडी में टेस्टोस्टेरोन हर दिन कम होता जाता है। नंबर चार, हाई टेस्टोस्टेरोन लेवल आपकी बॉडी में आपकी हड्डियों को मजबूत बनाता है। फ्रेंड्स, ऑस्टियोपोरोसिस जैसी बीमारी सिर्फ महिलाओं में ही नहीं बल्कि ये समस्या पुरुषों में भी देखी जाती है और ये आपकी बॉडी को कमजोर करने वाली बीमारी हो सकती है और कम टेस्टोस्टेरोन लेवल इसकी बड़ी वजह होती है, क्योंकि टेस्टोस्टेरोन बोन डेंसिटी में काफी सुधार करता है और ज्यादातर जिन लोगों की उम्र ज्यादा होती है उनमें ऑस्टियोपोरोसिस जैसी बीमारी ज्यादा देखी जाती है। इसीलिए आप लोगों को चाहिए कि आप अपने यंग एज में ही टेस्टोस्टेरोन लेवल अपनी बॉडी में हाई रखें, जिससे आने वाले टाइम में आपको ऑस्टियोपोरोसिस जैसी बीमारी का सामना ना करना पड़े। नंबर पांच, बॉडी में एनर्जी बढ़ाता है। जैसे कि हमने आपको पहले बताया था कि टेस्टोस्टेरोन रेड ब्लड सेल्स में भी एक बड़ी भूमिका निभाता है और रेड ब्लड सेल्स आपके मसल्स को ऑक्सीजन पहुंचाने का काम करते हैं।
जिससे आपकी बॉडी में एनर्जी बढ़ती हुई दिखती है और साथ ही रेड ब्लड सेल्स आपकी बॉडी से फैट और कार्ब्स को एनर्जी में बदलने का काम करता है। और यही वजह है कि जब टेस्टोस्टेरोन लेवल किसी की बॉडी में कम हो जाता है तो शरीर में रेड ब्लड सेल्स भी कम हो जाते हैं, जिसकी वजह से फैट और कार्ब्स एनर्जी में बदलना कम हो जाते हैं और आपको किसी भी काम को करते हुए जल्दी थकान हो जाती है। साथ ही आपकी बॉडी में मोटापा बढ़ने लगता है। इसीलिए आपको चाहिए कि आप इस बात का ध्यान रखें कि आप अपनी बॉडी में टेस्टोस्टेरोन लेवल को नॉर्मल बनाए रखने की पूरी कोशिश करें। नंबर छह, हाई टेस्टोस्टेरोन आपको उन कामों को करने में मदद करता है जिनमें आपको ब्रेन का काफी इस्तेमाल करना पड़ता है, जैसे किसी भी चीज को सोचना या किसी भी चीज को लंबे समय तक याद रखना या किसी भी अच्छी स्किल को सीखना, साथ ही किसी चीज पर फोकस रहने में मदद करता है। इसके अलावा टेस्टोस्टेरोन हाई होने की वजह से डिमेंशिया जैसी बीमारी को कम देखा गया, यानी जल्दी से किसी भी चीज को भूलने वाली बीमारी में काफी सुधार देखा गया। इसीलिए आपको अपने दिमाग को तेज बनाए रखने के लिए भी टेस्टोस्टेरोन लेवल बॉडी में हाई रखना काफी जरूरी होता है। नंबर सात, टेस्टोस्टेरोन आपको किसी भी फील्ड में आपके गोल्स तक पहुंचाने में मदद करता है, यानी अगर आप किसी चीज को अचीव करना चाहते हैं और आप अपनी बॉडी में टेस्टोस्टेरोन लेवल हाई रखते हैं, तब आप किसी भी चीज को और अपने किसी भी गोल को काफी तेजी से अचीव कर सकते हैं। नंबर आठ, आपके रिलेशनशिप को अच्छा रखता है और आपके पार्टनर के ऊपर आपका ज्यादा यकीन बनता है। अगर आपकी बॉडी में टेस्टोस्टेरोन लेवल कम रहता है तो आप जल्दी से किसी पर भी यकीन नहीं बना पाते और किसी भी रिलेशनशिप के टूटने में काफी बड़ी वजह यह देखी गई है कि वो लोग अपने पार्टनर पर यकीन नहीं कर पाते और इसी वजह से कोई भी रिलेशन ज्यादा नहीं चल पाता। इससे अलग वो लोग जिनकी बॉडी में टेस्टोस्टेरोन लेवल हाई होता है वो हर चीज को काफी काम होकर सॉल्व कर पाते हैं। नंबर नौ, आपको मस्कुलर बनने में मदद करता है। फ्रेंड्स, यही वो फायदा है जिसे पाने के लिए अक्सर लोग अपनी बॉडी में टेस्टोस्टेरोन को बढ़ाना चाहते हैं, क्योंकि टेस्टोस्टेरोन अगर आपकी बॉडी में आप बढ़ा लेते हैं तो इससे आपका मसल मास तेजी से बनता है और आपकी बॉडी में मस्कुलरिटी दिखाई देने लगती है। तो अगर आप अपनी मसल्स की ग्रोथ करना चाहते हैं और अपनी बॉडी को एक बेहतरीन मस्कुलर लुक देना चाहते हैं तो आपको अपनी बॉडी में टेस्टोस्टेरोन को बढ़ाने की कोशिश करनी चाहिए। अब अगर आप ये सोच रहे हैं कि आप अपनी बॉडी में टेस्टोस्टेरोन कैसे बढ़ा सकते हैं तो इस पर हमने कुछ वीडियोस बनाए हुए हैं जिन्हें आप हमारे चैनल पर जाकर या फिर इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर देख सकते हैं और तेजी से अपना टेस्टोस्टेरोन लेवल बढ़ा सकते हैं। वैसे आप हमें कमेंट करके जरूर बताना कि आपको ये वीडियो कैसी लगी है और आने वाले वीडियोज आप किस टॉपिक पर देखना चाहते हैं ये भी कमेंट करके जरूर बताना। Bye friends, take care.